हेलो फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे प्रश्नावली 2.2 का प्रश्न नंबर एक जो है, इसमें आपके छः पार्ट दिए, छः क्वेश्चंस दिए। तो मैं इस वाले में पहला, दूसरा और तीसरा अपन इस वाले वीडियो में देखेंगे। इसके बाद वाले अगले वाले वीडियो में मैं तीनों और वहाँ करवा दूंगा। ओके, तो देखिए ये क्वेश्चंस कैसे करने हैं, द्विघात बहुपद को हल करना है। आपने नाइन्थ में द्विघात बहुपद इस प्रकार के बहुपद थे, उनके आपने इस प्रकार के गुणनखंड यहाँ तक किया था, ये मुझे पता है। और अगर आपको नहीं आता है तो ये भी मैं सिखाऊंगा कैसे करना है, और इसके बाद कैसे शून्य ज्ञात करते हैं वो मैं यहाँ पर बताने वाला हूँ। और इसमें शून्य के बाद सत्यता की जांच भी आपको करनी है। बड़े आसान आसान से क्वेश्चन है, तो ध्यान से देखिएगा। देखिए सबसे पहला क्वेश्चन है, इसको द्विघात बहुपद क्यों बोलते थे? क्योंकि इसकी घात दो है, ये तीन पद है। सबसे पहले आपको हल करके बहुपद करके एज इट इज लिख देना है, जो भी आपका बहुपद एक्स स्क्वायर माइनस दो एक्स माइनस आठ, ये इसी रूप में लिख देना है। ओके, अब आपको यहाँ पर सोचना है कि अगर इस गुणा करें तो देखिए यहाँ पर और इसके आगे कोई संख्या होती तो यहाँ कुछ नहीं है, तो केवल इसके बारे में सोचेंगे कि गुणा करें तो क्या है, आठ आए, और इस चिन्ह को देखना, घटाएं तो क्या है, दो आए। ऐसी दो संख्याएं सोचनी जिनका गुणा करने पर आठ आए और बड़ी संख्या में से छोटी संख्या घटाएं तो दो आए। तो आप अगर सोचेंगे तो आपको मिलेगा चार माइनस दो, चार में से दो जाएगा दो और चार दूनी आठ। तो आपको कुछ नहीं करना है, इस दो की जगह प्लीज ध्यान से देखिएगा, x square as it is minus as it is, ये एक्स एज इट इज, ये माइनस आठ एज इट इज. मैंने क्या किया, केवल इस दो की जगह चार माइनस दो लिख दिया। लिख सकता हूँ ना, चार में से दो जाएंगे दो ही आएंगे, तो हमने कुछ नहीं गलत किया, केवल यहाँ पर इसको तोड़ना है, इस तीन टुकड़ों को चार में लाना है। तो कुछ भी नहीं किया, केवल दो की जगह चार माइनस दो लिख दिया और अंदर गुणा कर दिया, x square as it is minus चार और इधर से एक्स का, इधर से चिन्ह का और इधर से एक्स का, तो माइनस का चार एक्स, फिर से माइनस और ये माइनस प्लस और दो का गुणा एक्स में दो एक्स। आप चाहो तो बहुत सारों को ये डायरेक्ट प्रोसेस अगर आती हो तो ये भी कर सकते हैं कि भैया हम दो एक्स लाना है अपने को, तो माइनस चार एक्स प्लस दो एक्स करेंगे तो हमारे पास माइनस का दो एक्स आ जाएगा। तो ये भी आप डायरेक्ट कर सकते हैं अगर आपको आए तो। ओके, बस हो चुका है। फिर आपको कुछ नहीं करना है, इन दो दो में से कॉमन निकालना है। इन दोनों में से क्या कॉमन निकलेगा, तो इन दोनों में से एक्स निकला कॉमन, तो यहाँ पर बचा एक्स माइनस फोर। इन दोनों में से क्या कॉमन निकला, दो, तो एक्स माइनस फोर। एक और चीज़ ध्यान में रखनी है कि ये डब्बा दोनों जो सेम टू सेम कोष्टक रहेंगे हमेशा, अगर ये सेम नहीं आ रहे दोनों तो मतलब गलत है, ठीक है। तो ये इस तरीके से आपको कॉमन निकाल लेना है। अगर ये कॉमन निकालना यहाँ से नहीं आता है आपको तो शुरू में कॉमन निकालना आना चाहिए। इन दोनों में से कॉमन निकाला एक्स, एक्स माइनस फोर लिख दिया और थोड़ी सी जगह छोड़कर, थोड़ी सी जगह छोड़कर हमने लिख दिया इधर एक्स माइनस फोर। अब क्या किया एक्स माइनस फोर, तो एक्स के आगे क्या चिपका था, प्लस टू, तो हमने यहाँ पर प्लस टू लिख दिया और कुछ भी नहीं करना। ओके, अब देखिए, अब वापस हमारे पास ये डब्बा और ये डब्बा, इन दोनों में क्या कॉमन आ रहा है, x minus four, x minus four common लिख दिया और एक्स प्लस टू बचा हुआ लिख दिया। यहाँ तक आप नाइन्थ में कर चुके थे गुणनखंड ज्ञात करने में, लेकिन अगर आपको नहीं आते तो आपने अभी सीखा। इस तरीके से अपन पाँच छः क्वेश्चन करने वाले चिंता नहीं करें। अ-, अध्याय चार भी हमारा वर्ग समीकरण, उसमें भी इसी प्रकार के क्वेश्चन है तो आसानी से समझ में आ जाएंगे, लेकिन उनके लिए टाइम देना पड़ेगा। आप ज़रूर सीखने की कोशिश करेंगे तो सीख जाएंगे। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब शून्य ज्ञात करने के लिए क्या करना है, तो इन दोनों के बराबर में हमने को क्या लिखना है, जीरो लिखना है। जब भी शून्य ज्ञात करना हो तो शून्य कब ज्ञात करेंगे, जब इनके बराबर में, इसके पूरे के बराबर में जीरो आएगा। यहाँ नहीं लिखना है, यहाँ लिखना है। और पूरे के बराबर में जीरो मतलब अगर ये बटे में चला गया तो ये अकेला जीरो, और ये बटे में चला गया तो ये अकेला जीरो होगा नहीं होगा, तो मतलब अपने को अल्टीमेटली दोनों के बराबर में जीरो लिख देना है, ये याद रखना है। शून्य ज्ञात करने के लिए जो दो गुणनखंड आए उन दोनों के ही बराबर में आपको क्या लिख देना है, जीरो। हर एक क्वेश्चन में यही करना है आपको। ओके, और जैसे ही जीरो करेंगे, ये माइनस का चार उधर जाएगा तो एक्स का मान आ गया, प्लस का टू उधर जाएगा तो एक्स का मान आ गया। ये हो चुका है आपके पास, शून्य आ चुके हैं। ये आपका खास क्वेश्चन जो है, अगर चार नंबर का आएगा तो तीन नंबर आपको यहाँ पर मिल जाएंगे, सत्यता की जांच का आपको एक नंबर मिलेगा। ठीक है, बहुत सारों को डाउट था कि टेंथ में कोर्स चेंज होगा सर, मुझे इस तरीके से कमेंट आ रहे थे, तो मैं आपको यहाँ पर क्लियर कर दूं कि कोर्स चेंज नहीं होगा। कोर्स अगर चेंज भी होगा तो नाइन्थ से चेंज होता है, तो इस बार नाइन्थ में चेंज, इस साल अगर होगा तो नेक्स्ट ईयर टेंथ का कोर्स चेंज होगा। तो अभी तो आपका टेंथ का कोर्स यही रहेगा, इसलिए आप ज़रूर इसको विश्वास रखकर देखते रहिए और सीखते रहिए। ओके, तो हमारे पास यहाँ पर एक्स बराबर फोर और एक्स बराबर माइनस टू यही शून्यक हो गए, तो यहाँ पर लिख सकते हैं यही अभीष्ट शून्यक है। अब सत्यता की जांच, देखिए सत्यता की जांच मैंने इस सवाल में अलग तरीके से कराई है, इसके आगे वाले सवाल में अलग तरीके से कराई है, तो दोनों में से जो विधि आपको बेटर लगे वो ज़रूर अपनाइएगा। देखिएगा पहली विधि जो आपकी किताब की विधि ये है, आपके पास शून्यकों का योग का सूत्र होता है माइनस का बी बटा ए। शून्यकों का योग का सूत्र होता है माइनस बी बटा ए। अगर आपने थोड़ा सा दो दशमलव दो प्रश्नावली से पहले थोड़ा सा थ्योरी पढ़ोगे तो आपको पता चल जाएगा। शून्यकों का योग का सूत्र होता है माइनस का बी बटा ए, और माइनस बी बटा ए क्या होता है, देखिएगा यहाँ पर यह होता है, यहाँ जो लिखा होता है वो ए होता है, यहाँ जो लिखा होता है वो बी होता है, यहाँ जो लिखा होता है सी होता है। मतलब एक्स स्क्वायर का गुणांक होता है ए, एक्स का गुणांक होता है बी, और जो अचर पद होता है वो होता है सी। ये ज़रूर ध्यान देंगे। तो यहाँ पर हमारे लिए अगर मैं बोलूँ, रफली बोलूँ, तो ए का मान है वन, बी का मान है माइनस दो और सी का मान है माइनस आठ। ओके, तो इस प्रकार से कुछ है। तो यहाँ पर हमने कुछ नहीं किया, शून्यकों का योग किया, चार में से दो गया, दो आया, लेकिन माइनस बी बटा ए के लिए ए वन है, ऊपर देखा हमने तो वो वन आ गया, तो दो को मैंने क्या कर दिया, दो माइनस लिख दिया, माइनस माइनस प्लस होता ही है। तो इस तरीके से जमाना है इसको, ताकि आपको माइनस बी बटा ए दिखे। तो कुछ नहीं, ये माइनस अपने सूत्र का लिख दिया और ये अपन ने माइनस अपने मन से लगा दिया, क्योंकि बी का मान माइनस दो है, या इसको बैलेंस करने के लिए माइनस माइनस चाहिए, और बटा में वन तो है ही सही।
हो चुका ये। इसी तरीके से शून्यकों का गुणनफल है, दोनों को गुणा कर दिया, माइनस आठ आ रहा था, मैंने बटे में मेरी मन से वन लिख दिया क्योंकि लिख सकते हैं बटे में, और ए का मान वन है तो वन ही जे, सी का मान माइनस आठ है, ऊपर देख चुके हो आप। बस हो चुकी है सत्यता की जांच। एक प्रकार ये है, इससे भी सरल सत्यता की जांच मैं अगले वाले क्वेश्चन में बताऊंगा। ओके, तो ये इस प्रकार से आपका पूरा क्वेश्चन हो चुका है पहला वाला। अब पहले का पहला हुआ है, अब दूसरे की तरफ बढ़ते हैं। ओके, चलिए दूसरा क्वेश्चन भी सेम टू सेम इसी तरीके से। देखिए वीडियो लंबा बन जाता है इसलिए मैं थोड़ा जल्दी बताने की कोशिश करता हूँ ताकि आपको एड का सामना नहीं करना पड़े, क्योंकि अगर 10 मिनट से बड़ा वीडियो होता है तो उसमें एड आते हैं, तो इसलिए मैं चाहता हूँ कि आपको कम से कम एड मिले और ज़्यादा से ज़्यादा सीखने को मिले, इसलिए आप ज़रूर सीखें। ओके, तो ये हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन जो आया है इसमें भी एक हमारे पास ये बहुपद है। अब बहुपद को आप चाहो तो पी एस पी एक्स लिख सकते हो, नहीं भी लिखोगे तो भी चलेगा। ओके, तो मैं यहाँ पर डायरेक्ट बता देता हूँ, बहुपद जो भी हमारे पास दे रखा है वो की वही बात, गुणा करें तो देखिए इन दोनों का गुणा, तो चार एकम चार गुणा करें तो हमको चाहिए चार, और इस चिन्ह को देखना इस सी के आगे वाला, और जोड़े तो क्या चाहिए चार। तो ऐसी दो संख्याएं कौन है, तो दो और दो, दो दूनी चार और दो धन दो भी चार होता है। तो हमने कुछ नहीं किया, ए जी चार एस स्क्वायर उतार लिया, माइनस उतार लिया, प्लस वन उतार लिया, एस वैसा वैसे उतार लिया, केवल इस चार की जगह दो धन दो लिख दिया बस। अब अंदर गुणा कर दिया, चार एस स्क्वायर माइनस दो का इधर से एस माइनस दो एस, फिर माइनस दो इधर से एस माइनस दो एस धन वन। ओके, बस इस तरीके से करते जाइए। इन दोनों में से क्या कॉमन निकला, तो इन दोनों में से अगर देखा जाए तो दो एस कॉमन निकाला मैंने, क्योंकि एस एस दोनों के पास है और दो का गुणा दोनों के पास है। दो एस निकला तो यहाँ से दो निकल गया तो दो बचा, और एस स्क्वायर से एक एस निकल गया तो एक एस यहाँ बचा। पूरा का पूरा दो एस अगर बाहर निकल चुका तो यहाँ पर वन बचेगा क्योंकि गुणे में निकलता है। फिर यहाँ से कुछ भी कॉमन निकलने जैसा नहीं है तो ये का ये डब्बा थोड़ी जगह छोड़कर यहाँ पर लिख दिया दो एस माइनस वन। अब दो एस के क्या चिपक रहा था, माइनस चिपक रहा था, तो माइनस और वन अपने को लिखना है क्योंकि वन गुणे में आएगा। ओके, फिर इन दोनों में से क्या कॉमन निकलेगा भैया, तो दो एस माइनस वन, दो एस माइनस वन एक बार लिख दिया, बचा क्या दो एस माइनस वन। तो यहाँ पर गुणनखंड दोनों ही सेम आ रही, सेम आ सकते हैं तो दोनों ही शून्य भी सेम होंगे। शून्य ज्ञात करने के लिए दोनों के बराबर में अपने को जीरो लिख देना है और एस बराबर वन बटे टू, एस बराबर वन बटे टू। आराम से बेसिक तरीके से लिख लिख कर सीखिए तो आपको समझ में आ जाएगा। फिर हमारे पास सत्यता की जांच के लिए आपको मैं डायरेक्ट बता देता हूँ, ये तो मैंने ऐसी तुलना कर रखी है, ए का मान, बी का मान, सी का मान, जो कि मैंने ऊपर बताया था। आपको लिखना है शून्यकों का योग बराबर होता है माइनस का बी बटा ए सूत्र, बहुत आसान है ये देखना। अब शून्य क्या है, एक बटा दो और एक बटा दो आया, इनको इधर हल कर लीजिए, आधा और आधा जोड़ोगे तो एक आएगा, और बी का मान ऊपर से लिख दो माइनस सूत्र का ही जे, बी का मान माइनस चार बटे चार, चार से चार कट गया, माइनस माइनस प्लस का एक, तो एक और एक दोनों बराबर आ गए, हो गई सत्यता की जांच। कुछ नहीं करना है, शून्य का योग बराबर माइनस का बी बटा ए लिखना है और दोनों मान रखने। इधर इसी तरीके शून्यकों का गुणनफल बराबर सी बटा ए होता है, दोनों शून्यकों का गुणन लिख दिया एक बटा दो गुणित एक बटा दो, और सी का मान है हमारे पास एक, ऊपर हमने देखा, देखिए बोले सी का मान क्या दे रखा एक, और ए का मान है चार, तो एक बटा चार। अब देखिए गुणे में क्या होता है, ऊपर का ऊपर गुणा एक एकम एक और दो दूनी चार, तो एक बटा चार बराबर एक बटा चार, अर्थात ये भी सत्य है। और नीचे लिख देना आपको सत्यता की जांच हुई।
ओके, ये ज़्यादा आसान है सत्यता की जांच के लिए, तो ये वाला ट्राई कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं तीसरे क्वेश्चन की तरफ। तीसरा है हमारे पास सिक्स एक्स स्क्वायर माइनस तीन माइनस सेवन एक्स। ये क्वेश्चन केवल इसलिए बताया मैंने, ये ज़रूर आप स्वयं करना है। इसमें सबसे पहले केवल इसका सही पैटर्न में जमा नहीं रखा है इन्होंने, तो सबसे पहले तो अपने को क्वेश्चन एज इट इज उतार लेना है, उसके बाद इसको थोड़ा सही जमाना है, क्योंकि एक्स स्क्वायर के बाद आता है एक्स का नंबर। तो देखिए इन्होंने सात एक्स जो है ना ये पीछे लिख दिया, तो ये पूरा को पूरा आगे बीच में आ जाएगा और ये पूरा माइनस तीन पीछे चला जाएगा। चिन्ह के साथ जाता है क्योंकि ये चिन्ह जो होता है ना ये खुद इसका होता है, ये चिन्ह है इसका, तो इसलिए ये चिन्ह के साथ आगे आएगा। ये एज इट इज अपने लिख दिया। ओके, यहाँ तो कोई दिक्कत नहीं क्योंकि यहाँ से इधर से डायरेक्ट भी ले लिया, दोनों तरफ माइनस है तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन आपको थोड़ा ध्यान में रहना चाहिए कि भैया कौन सी चीज़ अपन उठा रहे हैं। ओके, तो यहाँ पर अपन ने इस तरीके से देख लिया है। बस अब कुछ नहीं, गुणा करें तो इन दोनों का देखिए, तो गुणा करें तो छः अठारह और घटाए तो सात, गुणा करें तो अठारह, ऐसी दो संख्याएं सोचनी जो गुणा करें तो अठारह आए और घटाए क्यों, क्योंकि यहाँ चिन्ह देखना है, घटाए तो क्या है सात आए, तो नौ दूनी अठारह होता है और नौ में से दो जाएगा तो सात। बस मैंने यहाँ पर इस तरीके से कर रखा है, आप ज़रूर देखिए, कोई स्टेप नहीं समझ में आ रही तो पूछ सकते हैं आप। ओके, वीडियो लंबा नहीं बनाना चाहता हूँ मैं, इसलिए इस तरीके से पूरा मैंने गुणनखंड कर रखा है। यहाँ पर मैंने दोनों में से तीन एक्स कॉमन निकाल लिया, तीन दूनी छः होता है तो दो एक्स माइनस तीन तरिया नौ, और इन दोनों में से कुछ कॉमन निकलने जैसा नहीं तो प्लस का वन आपको लिख देना है। दोनों में से क्या दो एक्स माइनस तीन, दो एक्स माइनस तीन एक बार लिख दिया और तीन एक्स प्लस वन एक बार लिख दिया। फिर शून्य ज्ञात करने के लिए दोनों के बराबर में जीरो माइनस का तीन इधर आया तो प्लस का तीन और दो गुणे में है तो बटे में, इधर प्लस का वन इधर आएगा तो माइनस वन और तीन गुणे में तो बटे में। हमारे पास ये गुण इसके शून्य ज्ञात हो चुके हैं। सत्यता की जांच जो पहले हमने की वैसे शून्यकों का योग बराबर माइनस का बी बटा ए, शून्य जो है दोनों को अपने को ऐसे लिख देना है और माइनस बी बटा ए अपने को इस तरीके से कर लेना है। बस ये वाली चीज़ जो है नीचे का नहीं किया छः, तीन तरिया नौ, दो एकम दो, नौ में से दो गया तो सात बटा छः और इधर भी सात बटा छः हमारे पास आ चुका है। अब आराम से देख सकते हैं गुणनफल जो है सी बटा ए, इसके बाद यहाँ से लिख लेना है दोनों का शून्य को जो हमारे पास तीन बटा दो, इन दोनों का अगर गुणा करेंगे तीन एकम तीन और तीन दूनी छः, ये दोनों भी बराबर आ चुके हैं। यहाँ पर भी लिख सकते हैं सत्य, लेकिन आप नीचे लिखेंगे तो तीन से काटा तो तीन एकम तीन, तीन दूनी छः माइनस का एक बटा दो और इधर भी माइनस का एक बटा दो, जो क्या है सत्यता, तो अर्थात सत्यता की जाँच हुई। तो इस प्रकार से आपको पूरा क्वेश्चन कर लेना है। इसके बाद चौथा, पांचवा, छठा अगले वाले वीडियो में बताऊंगा मैं, और जो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उनमें से एक क्वेश्चन बैठने वाला है, इन तीनों में से एक बैठेगा या, या उनमें से बैठेगा तो ज़रूर देखें और कमेंट ज़रूर करें, सभी से रिक्वेस्ट एक लाइक भी करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू.